Hello guys, welcome back to my YouTube channel by the name of Indian Mother. आज मैं आपके साथ एक क्विक और डिलीशियस रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, एक चिली। मैंने इसके लिए पाँच अंडे लिए हैं, एक शिमला मिर्च, दो प्याज। अंडे को उबाल के मैंने दो भाग करके एक पैन पे हल्का सा तेल डाल के अंडे को उसमें फ्राई करने के लिए छोड़ दिया है। मैंने अंडे ना ही कॉर्नफ्लोर ना ही अरारोट की कोटिंग की है। मैं इसे ऐसे ही फ्राई कर रही हूँ। इसके ऊपर काली मिर्च, नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर डालकर इसे अच्छे से फ्राई कर लूँगी। जब एक तरफ़ से अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसे एक चाकू या एक फॉक की मदद से इसे फ्लिप कर लेंगे। अब एक पैन में एक चम्मच तेल, बारीक कटी लहसुन, हरी मिर्च और अदरक डालकर इसे भूनेंगे। अदरक ऑप्शनल है, जो नहीं खाते वो स्किप करें। तीस सेकंड से एक मिनट एक इसे स्टर फ्राई करेंगे। इसके बाद अब इसमें हम शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर डालेंगे। टमाटर का पल्प निकाल दें और एक छोटे साइज़ का टमाटर लें। इसे भी एक मिनट तक स्टर फ्राई करें। अब इसमें हम टमाटर का चप चार से पाँच चम्मच ऐड करेंगे। मेरे पास रेड चिली सॉस नहीं है तो मैंने ग्रीन चिली सॉस लिया है। अब इसमें एक चम्मच सोया सॉस डालें और एक से डेढ़ चम्मच विनेगर सिरका डालें। चिली सॉस चार चम्मच मैंने डाला है छोटी चमची से। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक और चिली सॉस डालें। इसमें पानी डाल के थोड़ी देर के लिए ढक के पकाएँगे। अब दो चम्मच कॉर्नफ्लोर या अरारोट को हम थोड़ा पानी डाल के इसका एक पतला घोल बना लेंगे। अब एक हाथ से आप इसको चलाती जाओ और दूसरे हाथ से ये घोल डालें इसमें, नहीं तो ये इसमें लम्स आ जाएगा। देखिए ये कितना अच्छा थिक बैटर तैयार हो गया। आपको इसमें जितनी ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से थोड़ा पानी और ऐड करें और अंडे को इसमें डालकर अच्छे से मिला लें।
अब इसे ढककर दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दें और इसे धनिया से गार्निश करें। अभी बिल्कुल पककर रेडी है। Thanks for watching. Stay connected. Like, share and subscribe my channel.